स्टुडेंट्स, वाट इस एलेक्रिक सर्किट एक लोज पाथ स्टू वेच इलेक्रिक करन्ट इस फ्लोग, कॉल्ड इलेक्रिक सर्किट. इलेक्रिक सर्किट तयार करने के लिए हमेचे ये ड्राई सेल, टॉर्च बल्ग, दो वायर और एक पिल इनकी जवरत हमें इसलिए पड़ती है क्योंकि सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को उसके नेगेटिव टर्मिनल के कॉंटेक्ट में नाना होता है हम क्या करेंगे ये वायर जो पॉजिटिव टर्मिनल इसके साथ टॉर्च बल्ग को अटेच करेंगे और बल्ग के साथ दूसरे वायर का एक अटेच करेंगे वायर का जो दूसरा हिस्स सीरा है उसके उपर हम एक पिन लगाएंगे और जो नेगेटिव टर्मिनल के साथ जुड़ा हुआ वायर था जैसे ही उसके फ्री एंड को हम और पिन के साथ टच करते हैं हमारा बर्ब ग्लो करना शुरू कर देता है मतलब कि हमने क्लोजड पाथ तयार कर लिया जिसमें से करन्ट फ्लो हो रहा है तो क्या हम इस सिम्बल सर्किट से कोई टोई भी बिना सकते हैं चलिए ट्राई करते हैं यह मेरे पास रेड पिक पर है यह ब्लैक है इससे मैं बनाने जारी हूडिंग्स डबल साइड टेप लेके ड्राई सेर के उपर लगाई और यहां पे यह विंग्स पेस्ट कर देए अब यह जो ब्लैक सीट है इसमें से हम तेम स्ट्रिप काटेंगे करें में की आते हैं कि नह रेड़ करेंगे उब यह करो 25 लाज़ इस टेप को सेल के नीचे वाले हिस्से में पेस्ट कर लिए और जो ब्लेक कलर की स्ट्रिक करती हैं वो यहां लगाते हैं यह देखी है यह इंसेक्ट हमारे पास त्यार हो गया है जिसके त्री पेर ओफ लैट्स होते हैं और इसका नाम दिया है मैंने बग विंग्स डबल साइड टेप लेके ड्राइस एल के उपर लगाई और यहां पर यह विंग्स पेस्ट कर देए अब यह जो ब्लैक सीट है इसमें से हम तेन स्ट्रिप काटेंगे बश्राइस नाम पाइँ स कर दोट है और चॉपानिर झाल कर दो धगिंग्स ध्याम जब लाद सवानित, गल दॉपउड़ड़ड़ड़ड़गे स्ट्रोपड़़ड़़ड़़ड़ड़़ड़ड़़वस्ट स्ट्रिश्रिप कर दिए इस टेक को सेल के नीचे वाले हिस्से में पेस्ट कर लिए और जो ब्लेक कलर की स्ट्रिट करटी हैं वह यहां लगाते हैं यह देखी है यह इंसेक्ट हमारे पास त्यार हो गया है जिसके त्री पेर ओफ लैट्स होते हैं और इसका नाम दिया है मैंने बग यह देखी यह हमारा त्यार हो गया है बग और इसकी नोस गलो कर रही है इसलिए इसको नएया नाम दिया है नोजबग रही है इसलिए आ दिया है नोजब त्यार नाम दिया टेखी यह है लिए प्योजबग प्यार्ण दिया है यह दो त्दिए्टबग